हमारी फिल्म 3 Idiots जब रिलीज होने वाली थी, रिलीज से पहले हमने कई स्क्रीनिंग रखे थे, टेस्ट स्क्रीनिंग जिसको हम कहते हैं, जिसमें कि हम आडियन्स जैसे आप लोगे उनको बलाते हैं, फिल्म दिखाते हैं, उनसे पूछते हैं कि फिल्म कैसी लगी, ऐसे एक हमने किया था, बंबई में एक फैक्टरी में कारिगर लोग काम करते हैं, तो करीब 25-30 कारिगर आये थे हैं, उस स्क्रीनिंग में, स्क्रीनिंग के बाद उनका एक कारिगर था, उसने मुझे एक सवाल पूछा, जो बहुत कमाल का सवाल था, उसने मुझे ये सवाल पूछा कि सर पिच्चर के अंत में हमें पता लगता है कि आप तो रंचोडदास थे नहीं, रंचो थे नहीं आप, तो certificate तो आपको मिला नहीं, तो आप इतने बड़े scientist कैसे बन गए, इतने बड़े patents, 400 patents, जापानी लोग आपके पीछे पड़े हैं, तो आपको certificate तो मिला नहीं, तो आ आप इतने बड़े scientist कैसे बन गए, बहुत ही एहम सवाल है यह, बहुत ही important सवाल है, और यह जो मद्दा है, उसके heart में जाता है यह, कि जब मैं exam के लिए रट के, जवाब देता हूँ, और वो जवाब में मुझे number मिलते हैं, और मैं pass हो जाता हूँ, तो मेरे हाथ में एक प चाहते हैं कि आपको मिले, विद्या मिले आपको, तो फिर वो कागज का माइने कुछ होता नहीं है, तो मैंने उसको जवाब में दो सवाल पूछे, मैंने बोला उसको कि भीया, आपको क्या लगता है, मैं अच्छा actor हूँ, उसने बोला हाँ, देजभर में आप, सब लोग म जो मुझे बोलता है कि मैं अच्छा actor हूँ, मैंने फिर उससे एक सवाल पूचा, कि आप, मैंने सुना, आप बहुत अच्छे cutter हैं, आपके जो boss मुझे बताते हैं, कि आप उनके main cutter हैं, और आपकी बड़ी इज़त करते हैं वो, आपके बास कोई परचा है, certificate है, जो मुझे बताता है कि आप cutter हो, उसने मुला नहीं सर, तो मैंने मुला आपका जवाब आपको इधर ही मिल गया, education is beyond marks, education is beyond grades, education is what you learn, और मेरी इच्छा है, कि हिंदुस्तान में हम education को इस नजरिय से देखें, कि हम अपने बच्चों को वाकई शिक्षा दें, और शिक्षा हम खुशी से दें, क्योंकि शिक्षा में सिर्फ ग्यान नहीं होता, शिक्षा में एक और चीज मिली भी होती है, वो यह है कि हम अपने बच्चों को develop करते हैं as human beings, आगे चलके वो जिंदगी में अच्छे इंसान बने, आगे चलके वो अपने पैरों पे खड़े रह सकें, आगे चलके व दूसरों के बारे में ध्यान रखें, आगे चलके वो किसी के चहरे पे मुश्कराहाट ला सकें, आगे चलके वो किसी की मदद कर सकें, इस इस वाट वी शुड डेवलप ऑफ आर चिल्रेन, यह मेरी फीलिंग है, मैं जहां भी देखता हूं, यह मेरे साथ भी हुआ है, जब सेकंड, सेकंड आए तो, अरे, फर्स नी आए, डान पड़ती उसको, जो बुलता है, मैं टेंट आय तो उसकी तो हालत ही बुरी हो जाती, बच्चे को लगता है, यार, यह फर्स आना पड़ा जरूरी है, उसको रेस में पूछते है, तो मेरेस में फर्स आएक के सेकंड होता है, जब लोर केजी में रेस होती है, चमचा मूँ में लगा के उसमें नीबू डल के भागते हैं, उसमें भी हम बच्चे को बुछते है, रहे मेरा बेटा फर्स आना, मतलब पैरिंस चिला रहे है, बेटा भागो, मतलब नीबू लेके भागो, तो उसमें होता क्या है, कि बच्चे को लगता है कि यह बड़ा जरूरी है मेरे पेरिंट्स को हमेशा मेरे पेरिंट्स मुझे एकी सवाल पूछते हैं मैं first आया कि नहीं उसके जहन में यह बात बैढ जाती है कि मेरे को अवल आना है मेरे को compete करना है मेरे को बाकी लोग से आगे निकलना है teachers भी यही सवाल उसको पूछते है आम तोर पे मेरे साथ हुआ है होता क्या है कि जब बच्चा 21 साल का होता है तो वो बड़ा selfish हो जाता है और उसको selfish हमने बनाया है हमारी system ने बनाया है वो अपनी बारे में सोचता है और किसी के बारे में नहीं सोचता है क्योंकि यह हमने उसको train किया है बच्चपन से बच्चपन से हमने उसको यही train किया है कि बेटा तुम पहले आना बाकी सब लोग को भूल जाओ तो जब वो नौजवान बनता है तो उसका नज़रियां सोसाइटी की तरफ यही हो जाता है कि भाईया मुझे आगे बढ़ना है by hook or by crook I must succeed I don't care about anybody else मेरा यह दिल कहता है मेरा यह दिल चाहता है कि अगर हम जितने यहां parents हैं adults हैं youngsters हैं जो कल जाके parents बनेंगे अगर हम अपने बच्चों को यह सीख दें जब वो चोटे हैं जब वो घर आए हम उसको यह सवाल पूछें यह नहीं पूछें कि मार्क्स कितने मिलें उसको यह पूछें कि बिटा आज तुमने किसकी मदद की आज तुमने किसके चेरे पे मुसकराहट लाई अगर हम उसको यह पूछें तो उसको यह लगेगा कि यार जरूरी यह है मेरे parents मुझे हमेशा यह पूछते है मार्क्स का तो अभी पूछते नहीं वो मुझे से यह पूछते है कि भईया तुमने किसको help किया आज तो help करना लोगों को लोगों के बारे में सोचना लोगों के चेरे पे मुसकराहट लाना यह मेरे parents के लिए बड़ा important है psychologically वो इस चीज़ के साथ बड़ा होगा school वो ही जाएगा पढ़ाई लिखाई वो ही करेगा वो उसका नजरिया थोड़ा बदल जाएगा जब वो नौजवान जब वो बच्चा नौजवान बनेगा 21 साल का होगा और सारे बच्चे उस उमर के जब 21 साल के होंगे हमारी society change हो जाएगी क्योंकि तब क्योंकि तब हमारी society में ऐसे नौजवान होंगे जो खुद के बारे में नहीं सोच रहे है दूसरों के बारे में सोच रहे है तो मुझे लगता है कि सबसे बड़ी चीज़ जो हमारे education system में मैं देखना चाहूंगा जो मैंने अपने school life में नहीं देखी कि हमको ये एहमियत इस पे दी जा रही है कि हम अपने आसपास के बच्चों को कितना help कर रहा है कि सबसे पहले तो हर बच्चा खास होता है ये मैंने discover किया अपने research में हर बच्चा खास होता है हर बच्चे में हमारी तरह आपकी तरह और हमारी तरह हर बच्चे में कुछ नकुछ काबलियत होती है, कुछ न कुछ कमजोरी होती है मुझ में भी कमजोरी है, काबलियत है आप में भी कुछ न कुछ काबलियत और कमजोरी है और हर बच्चे में कुछ न कुछ कमजोरी और काबलियत होती है और हमें as parents, as elders, as education system हमें हर बच्चे की खासियत को पहचानना है उसे मदद करनी है, उसकी क्या खासियत है, उसका क्या दिल चाहता है उसे किस चीज में खुशी मिलती है वो हमें उसको हेल्प करना है कि हम उसको ढूंड सके और उसमें हमें सपोर्ट करना है और जो उसकी कमजोरी है उसमें हमें उसको सपोर्ट करना है मुझे अकसर education institutes मुझे बोलते हैं कि हम हमारे school में सारे बच्चे पास होते हैं हमारे school में सारे बच्चे first आते हैं या हम जो board exam में हमारे सारे बच्चे पास होते हैं मुझे एक सवाल पूछना है कि हमारे कितने बच्चे खुश हैं। सबसे बड़ा सवाल मेरा यह है हमनी अफ़ा चिलने ना हैपी। और वो जो हैपनिस कोशिंट है वो मेरे लिए सबसे एहम है। क्योंकि देखी पढ़ाई लिखाई तो हम सीखी लेते हैं। जब मुझे कोई चीज सीखनी होती है तो मैं कुछ न कुछ करके सीखी लेता हूं।